हेलो दोस्तों, आज हम लोग टेक्निकल का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर करेंगे। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आप लोग रेडी करने से आप लोग का जो टेक्निकल एग्जाम में ऑब्जेक्टिव बीट बैंक क्वेश्चन आता है उसको आप लोग इजीली कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर ऐसा है, आप लोग इसका क्वेश्चन आंसर इजीली रट जाने से वो पूरा नंबर आप लोग को मिल जाएगा। तो आप लोग का टेक्निकल एग्ज़ाम रहेगा उसमें जो बीट रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप, उसमें पूरा आपका नंबर आ जाता है, तो आप लोग का स्कोर एंड आप लोग का पास करने का चांस बहुत बढ़ जाता है। ठीक है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हो टेक्निकल पेपर में। तो आज ये जो वीडियो बना रहा यहाँ पे हम लोग 50 क्वेश्चन लेकर उसके आंसर डिस्कस करेंगे। ऐसे ही हर एक जो वीडियो बनेगा उसमें 50 क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, आज पार्ट 1 है वीडियो का, तो आज चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज 3phase वाला से स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन लेते हैं, question number 1। In 3phase loco to isolate pento number 2, keep pento selector switch in dash position and close dash cock. तो ये बोल रहा है 3phase LOCO में पेंटो 2 को आइसोलेट करने के लिए पेंटो सिलेक्टर स्विच को किस पोजीशन में रखना है एंड किस कॉक को क्लोज करना होता है। तो ये याद रखना, पेंटो 2 को आइसोलेट करना है तो पेंटो सिलेक्टर स्विच को 1 पोजीशन में रखेंगे। ठीक है, ये बोलता है आइसोलेट पेंटो 1 को करना होता तब पेंटो सिलेक्टर स्विच को 2 में रखेंगे, जिसको आइसोलेट करना है उसके ऑपोजिट में रखेंगे। ये सिलेक्ट किसको करेगा, ये सिलेक्ट पेंटो सिलेक्टर स्विच जिसको सिलेक्ट करता है वो पेंटो हमारा उठता है। ठीक है, तो हमारा पेंटो 2 खराब है इसीलिए उसको हम लोग आइसोलेट कर रहे हैं, तो उसको सिलेक्ट करने से क्या होगा, वो उठ जाएगा। तो हमारा अब काम करना है 1 से, तो अब इस टाइम तो 2 खराब है तो 1 से काम करना है, इसीलिए पेंटो सिलेक्टर स्विच को 1 में रखेंगे। ठीक है, और क्लोज करेंगे क्या, पैन 2 को कॉक, जो पैन 2 का कॉक है ये क्लोज कर देंगे। तो इसका आंसर हो गया सी 1 एंड पैन 2। दूसरा वाला देखिए, question number 2, in 3phase dead loco dash cock should be open for charging BP pressure into auxiliary reservoir. तो यहाँ पे बोल रहा है 3phase डेड LOCO होगा तो उसमें कौन सा कॉक को ओपन रखेंगे बीपी चार्जिंग प्रेशर और ऑक्सिलरी रिजर्वर में बीपी चार्जिंग को ओपन, बीपी को चार्जिंग करने के लिए कौन सा कॉक को ओपन रखेंगे। तो हमारा यहाँ पे देखिए 70, 47, 74, 136 चारों ऑप्शन दिया है। तो ये 70 वाला क्या है, बीपी चार्जिंग कॉक, 74 है emergency cock, 47 dead loco cock and 136 जो है फीड पाइप चार्जिंग कॉक। तो यहाँ पे बोल रहा है डेड LOCO में हमारा बीपी चार्जिंग के लिए कौन सा कॉक को ओपन रखना चाहिए, तो ये होगा 47। डेड LOCO में बीपी चार्जिंग के लिए ये 47 में जो कॉक रहेगा उसको ओपन करना होगा, बाकी सब 70, 74 एंड 136 वो क्लोज रहेगा। बट हमारा नॉर्मल LOCO रहेगा, हेल्दी LOCO रहेगा, तो उस LOCO में क्या करेगा हमारा 70, 74 एंड 136 ओपन रहेगा एंड 47 हमारा क्लोज में रहेगा। ठीक है, ये याद रखना। ओनली डेड LOCO में ये 47 जो कॉक रहेगा वो ओपन रहेगा, बाकी सब क्लोज रहेगा। और नॉर्मल LOCO में 47 क्लोज में रहेगा, ये सब ओपन रहेगा। अब देखिए 3 number question next, while 3phase loco working as a banker put on dash switch and close 70 cut out cock. तो बोल रहा है 3phase loco को जब हम लोग बैंकिंग के रूप में यूज़ करते हैं तब कौन सा स्विच को ऑन करते हैं एंड 70 कॉक को क्या, क्या क्लोज करते हैं। तो कौन सा स्विच को हम लोग ऑन करते हैं, क्योंकि देखिए बैंकर हम लोग कब यूज़ करते हैं, पीछे से हम लोग कोई भी गाड़ी स्टॉल हो जाने से उसको पीछे से ठेलने के लिए एक इंजन उसको साथ हम लोग लगा देता है, उसको हम लोग बैंकिंग बोलते हैं। तो बैंकर जब चलता है तब एक स्विच रहता है हमारा जेड बैंड, वो जेड बैंड को ऑन करना होता है। तो पुट ऑन डैश स्विच, तो ये होगा जेड बैंड स्विच को हम लोग ऑन करेंगे and close 70 cut out cock. क्योंकि देखिए हमारा पहले ये बोला ना हेल्दी LOCO होगा तो 70 नंबर क्या होता है, ओपन रहता है। तो यहाँ पे सामने वाला जो LOCO रहेगा वो तो बीपी चार्जिंग कॉक 70 नंबर वो खुला रहेगा उसका, और पीछे से जो हम लोग अटैच किया बैंकर LOCO उसमें हम लोग 70 नंबर को ओपन कर देंगे तो क्या होगा, मान लीजिए बीपी ये ब्रेक पाइप को प्रेशर में भरता है, ठीक है, पाइपलाइन में, तो यहाँ से ब्रेक लगाया तो पीछे से भी ये खुला रहेगा तो ये तो पीछे से हवा भर देगा तो हमारा ब्रेक नहीं लगेगा। तो इसका बीपी चार्जिंग कॉक जो रहेगा 70 वाला ये ऑफ कर देना होगा पीछे वाला का, सामने वाला जो LOCO रहेगा उसमें 70 नंबर खुला रहेगा बट बैंकिंग का ऑफ रहेगा। ये ब्रेक करेगा और यहाँ से प्रेशर वो सप्लाई देगा तो, तो ब्रेक ही नहीं लगेगा। इसीलिए बैंकिंग जब करता है तब जेड बैंड स्विच को ऑन करता है एंड उसका 70 नंबर जो कॉक रहता है उसको क्लोज कर देता है। ये हो गया।
अब देखिए fourth number question, for resetting VCD in W H E nine और W A P seven loco wait for dash seconds. तो ये है 160 सेकेंड। जब हमारा वीसीडी, वीसीडी क्या है, विजिलेंस कंट्रोल डिवाइस, ये जब एक्चुएट हो जाता है, ठीक है, तो इसको रीसेट करने के लिए हमारा 160 सेकेंड वेट करना होगा G nine and P seven loco में। Next fifth, in 3phase loco S S seventeen belongs to dash sub system. क्योंकि हम लोग जानते हैं 3phase LOCO में 19 सब सिस्टम रहता है, ठीक है, तो ये बोल रहे हैं एस एस सेवनटीन वाला कौन सा सब सिस्टम है, ये है हमारा processor F L G one, seventeen F L G one, eighteen होगा तो प्रोसेसर एफ एल जी टू, ठीक है। उसके बाद देखिए six, to perform shunting with 3phase loco keep dash switch in dash position. तो जब हम लोग शंटिंग करते हैं 3phase LOCO को, तब कौन सा स्विच को किस पोजीशन में रखते हैं, तो ये 160 जो स्विच रहेगा उसका पोजीशन 0 में कर देंगे शंटिंग में, नॉर्मली 1 में रहेगा और शंटिंग के तरफ ये टाइम 0 में रहेगा। Next seventh, in 3phase loco S S zero one belongs to dash sub system. 3phase loco में एस एस जीरो वन कौन सा सब सिस्टम है, ये मेन पावर का। Next eight, while working with W A P seven और W H nine with light load, if harmonic filter is isolated, work with normal speed after isolating dash. तो जब हमारा डब्ल्यू ए पी सेवन और W H nine LOCO light load रहेगा एंड उसका हार्मोनिक फिल्टर आइसोलेटेड होगा, तो हम लोग किसको आइसोलेट रख के उसको नॉर्मल स्पीड में चला सकते हैं। तो ये हमेशा होगा क्या, ट्रैक्शन कन्वर्टर नंबर 1, ठीक है। हमेशा जब हमारा हार्मोनिक फिल्टर को आइसोलेट करेंगे तब LOCO का नॉर्मल स्पीड रखने के लिए ट्रैक्शन कन्वर्टर 1 को हमारा आइसोलेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट देखिए ninth, in 3phase loco to isolate VCD keep dash switch in dash position. तो 3phase LOCO में वीसीडी को आइसोलेट करने के लिए कौन सा स्विच को किस पोजीशन में रखना होगा ना, 237.1 को 0 में रखना होगा। नॉर्मली वीसीडी काम करेगा तब 1 में रहेगा, 237.1 स्विच का पोजीशन 1 होगा, बट इसको आइसोलेट करना होगा तो ये 237.1 स्विच को हम लोग 0 में रख देंगे से ये वीसीडी आइसोलेट हो जाएगा।
उसके बाद देखिए tenth, in 3phase loco battery charger is getting supply from. 3phase loco में बैटरी चार्जर को कहाँ से सप्लाई मिलता है? तो बैटरी चार्जर जो रहेगा उसको हमारा ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर 3 से मिलेगा। तीन कन्वर्टर रहता है, auxiliary converter number 1, auxiliary converter number 2, auxiliary converter number 3। तो 3 से मिलेगा बैटरी चार्जर को। देखिए 11, in 3phase loco ये battery voltage drops below dash volts loco will shut down. तो 3phase loco में बैटरी वोल्टेज कितना कम होने से वो LOCO शट डाउन हो जाएगा। कितना वोल्टेज कम होने से? 82 वोल्ट के नीचे होने से वो शट डाउन हो जाएगा। In 3phase loco battery charger output MCB number is dash and its location is at. तो बोल रहे हैं 3phase loco का बैटरी चार्जर का आउटपुट एमसीबी नंबर क्या है एंड इसका लोकेशन कहाँ है। तो हमारा जो आउटपुट एमसीबी रहेगा वो 110 होगा, ठीक है, वो एस बी टू पैनल में रहेगा। जो एस बी टू हमारा क्यूबीसीएल है मशीन रूम नंबर 2 में एच बी टू के पास, उसमें वो बैटरी चार्जर का आउटपुट एमसीबी नंबर वो एमसीबी रहेगा, ठीक है। इनपुट वाला 100 एच बी टू में रहेगा। नेक्स्ट देखिए 13, in 3phase loco normal position of direct brake handle, handle S A nine in rear cab is. तो 3phase loco में जो हमारा एस ए नाइन रहता है रियर कैब में, पीछे वाला LOCO में, उसका पोजीशन क्या रहता है? तो उसका रिलीज पोजीशन में रखना होता है। जो लीडिंग LOCO रहेगा उसका रियर कैब में हमारा क्या होगा, रिलीज में रहेगा। इन नेक्स्ट देखिए 14, in 3phase loco VCD is required to be acknowledge from dash kmph of speed. तो हमारा 3phase loco में वीसीडी को एक्नॉलेज हमारा कितना स्पीड के बाद से करना होता है, 1.5 kmph। नेक्स्ट देखिए 15, in 3phase loco when parking brakes are released parking brake gauge show dash KG per cm square. ये हमारा होगा 6 केजी पर सेमी स्क्वायर। बोल रहा है 3phase loco में पार्किंग ब्रेक अगर रिलीज में रहेगा तो पार्किंग गेज में कितना प्रेशर शो करेगा। पार्किंग ब्रेक रिलीज में रहेगा तो जीरो शो, सिक्स शो करेगा, 6 KG, and parking brake apply रहेगा तो 0 केजी पर सेमी स्क्वायर शो करेगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए 16, during loco brake testing of W A G nine और W A P seven loco should not to move up to dash kilo newton. तो ये W A G nine and W A P seven loco में लोको ब्रेक टेस्टिंग के दौरान हमारा कितना किलो न्यूटन में लोको मूव नहीं करना चाहिए, तो ये 150 होगा। 150 किलो न्यूटन में ये टेस्ट करेगा तो नहीं चलना चाहिए। तो 70 नंबर देखिए, in 3phase loco H O M is operated with dash key. H O M क्या है? लोको ग्राउंडिंग करता है। तो ये लोको ग्राउंडिंग 3phase loco में कौन सा की से किया जाता है? ये आई जी थर्टी एट। ये कहाँ पर रहेगा? I G thirty eight pneumatic panel में रहेगा। तो आई जी थर्टी एट हो गया एक की जिसे हम लोग एच ओ एम को ऑपरेट करते हैं। नेक्स्ट देखिए 18, in 3phase loco continuous pressing of P S A for more than 60 second is called as dash mode. तो बोल रहा 3phase loco में हमारा जो सैंडर का पैडल स्विच रहता है पी एस ए, उसको हम लोग 60 सेकेंड के अधिक प्रेस करके रख दिया तो हमारा उस जो एक मोड में चला जाएगा, ठीक है, लोको में एक मोड आएगा, उसको क्या मोड बोलते हैं? ये डेड मोड मैन में, डेड मैन मोड में चला जाएगा, ठीक है। लोको ये जो पी एस ए में इसको तो हम लोग वन ए टाइम प्रेस करके छाट देना चाहिए, तो ये मान लीजिए छोड़ा नहीं, ये प्रेस करके रखा है, तो पी एस ए को 60 सेकेंड के बाद भी ये प्रेस करके रखा तो ये लोको हमारा डेड मैन मोड में चला जाएगा। उसके बाद देखिए 19, in 3phase loco constant speed control can be activate above dash K M P H of speed. तो हमारा ये 3phase loco में एक एडवांटेज है, हमारा कांस्टेंट स्पीड कंट्रोल रहता है, ठीक है, बी पी सी एस। तो ये बी पी सी एस दबाने से वो जो स्पीड लोको का रहेगा वो स्पीड में ही वो सेम कुछ करना नहीं है, वो ऑटोमेटिकली लोको चलेगा। तो बोल रहा है तो कितना स्पीड के बाद ये स्विच जो बी पी सी एस है उसको हम लोग दबा सकते हैं, मतलब ये कांस्टेंट स्पीड कंट्रोल एक्टिवेट होगा कितना स्पीड रहने से, तो 5 के एम पी एच के बाद ही वो क्या होगा, एक्टिवेट होगा। तो एबव 5 के एम पी एच स्पीड रहेगा तभी ये एक्टिवेट होगा। 20 next question, in 3phase loco for driving mode move B L key from dash position to dash position. तो 3phase loco में ड्राइविंग मोड में बी एल की को कौन सा पोजीशन से कौन सा पोजीशन में ले आना होता है, तो ये ऑफ से डी, ऑफ में इंसर्ट करके ये क्लॉकवाइज में डी रहेगा राइट साइड में, तो उसमें डी में रख देने से ये हो गया ड्राइविंग मोड।
Next 21, in 3phase loco auxiliary converter number 2 feeds dash motors. कौन सा कौन सा मोटर ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर 2 से? Traction motor blower 1 2, transformer oil pump 1 2 and SR oil pump 1 2, all of the above, ठीक है, ये होगा। तो यहाँ पे बोल रहा है राइट एनी टू, चलो any one of the above, तो सभी होगा। नेक्स्ट देखिए 22, while energizing 3phase loco if UBA meter is showing 0 and corridor light also not glowing, check MCB number. तो बोल रहा है हमारा UBA meter में 0 शो कर रहा है एंड कॉरिडोर लाइट नहीं ग्लो कर रहा है, तो हम लोग MCB, कौन सा MCB को चेक करेंगे 3phase loco में? तो ये है 112, 112। Next 23, in 3phase loco for charging BP pressure dash cock to be kept open. तो हम लोग बोला बीपी प्रेशर चार्जिंग कॉक किसको बोलते हैं? 70 को। तो 70 कॉक हमेशा खुला रहना चाहिए, बट ये हमारा बैंकिंग लोको होगा तो उसमें बंद रहेगा, ठीक है। तो बीपी प्रेशर यहाँ पे चार्जिंग के लिए 70 हमारा kept open. Next 24, in 3phase loco if vigilance penalty brake are applied BP pressure drops to dash KG per cm square. तो हमारा VCD एक्चुएट हो जाता है तो क्या होता है, वह बीपी प्रेशर को ड्रॉप कर देता है, हम लोग जानते हैं। तो क्या बोलता है यहाँ पे BP pressure drops to dash KG per cm square, कितना 3.5 टू 3 केजी, इतना ही ड्रॉप होता है। Next 25, maximum permissible speed of W G nine loco is, यहाँ पे तो 100 होगा, आप लोग जानते ही हो, जो जी नाइन का मैक्सिमम स्पीड है 100 kmph। 26, in 3phase loco on moving BL key from D to off position dash brake will be apply automatically. तो हमारा जो BL की रहेगा वो हमारा D से ऑफ में करने से क्या होगा, पार्किंग ब्रेक लग जाएगा ऑटोमेटिकली। तो ये 3phase loco में यही एडवांटेज है हमारा, D से ऑफ करने से ये पार्किंग ब्रेक ऑटोमेटिकली लग जाएगा। पार्किंग ब्रेक रहेगा तब लग जाएगा, नहीं तो हैंड ब्रेक लगाना पड़ेगा। किसी किसी लोको में 3phase में हैंड ब्रेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 27, in 3phase loco parking brakes are applied and release through dash switch in panel A. तो पार्किंग ब्रेक हम लोग रिलीज करेंगे पैनल ए में कौन सा स्विच को दबा के, तो BPPB। तो BPPB दबाने से पार्किंग ब्रेक लगेगा एंड BPPB हमारा दबाने से वो रिलीज होगा। तो ये पैनल ए में रहेगा पुश बटन्स और parking brake. Next question 28, in 3phase loco SS14 belongs to dash subsystem. तो SS14 हो गया कैब 2 एंड SS13 होगा तो कैब 1, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए 29, in 3phase loco is Z band is switch on in working cab dash happens. तो जेड बैंड स्विच को हम लोग वर्किंग कैब में ऑन रखेंगे 3phase में तो क्या होगा, BP pressure drops to zero. Z band switch को वर्किंग कैब में ऑन कर देंगे तो BP pressure drops to zero हो जाएगा, जो जीरो हो जाएगा ड्रॉप होके। Next 30, hotel load facility is available in dash locos. तो होटल लोड जो हमारा रहता है 3phase LOCO में, तो वो हर डब्ल्यू ए पी फाइव LOCO में है और modified W A G seven LOCO में है। तो इसका आंसर होगा C, all W A P five loco and modified W A P seven. Next 31, in 3phase M U loco multi loco dash panto of leading loco and dash panto of trailing loco will rise. तो बोल रहे हैं हम लोग जब 3phase एम यू LOCO को चलाता है मल्टी LOCO, तब क्या बोल रहा है, जो लीडिंग LOCO रहेगा उसका कौन सा पेंटो एंड जो ट्रेलिंग LOCO रहेगा उसका कौन सा पेंटो हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये ट्रेलिंग ट्रेलिंग होगा, ठीक है। सामने वाला जो LOCO रहेगा उसका भी पीछे वाला लोग पेंटो एंड पीछे वाला LOCO को भी पीछे वाला पेंटो हम लोग यूज़ करेंगे, trailing trailing. Next question 32, while clearing 3phase loco as dead mode switch position in both cab is. तो जब हमारा ये जो 3phase LOCO डेड में मूव करेगा, ठीक है, तब हमारा मोड स्विच का पोजीशन क्या रहेगा, ट्रेल में रहेगा। मोड स्विच का पोजीशन क्या क्या होता है, लीड और ट्रेल। तो हम लोग डेड में जब LOCO को मूव कर रहे हैं तब इसको ट्रेल में कर रखना होगा दोनों कैब में, ठीक है। In 3phase loco next question, pressing of B P V G continuously for more than 60 second is called dash mode. वहाँ पे हम लोग देखे थे जो पी एस ए रहता है सेंडर का जो पैडल स्विच, उसको 60 सेकेंड के अबव प्रेस करने से वो डेड मैन में जा रहा था। यहाँ पे भी सेम बी पी वी जी जो उसको भी 60 सेकेंड के अबव प्रेस करके रखने से इस भी डेड मैन में चला जाएगा। Next 34, total oil point in W A G nine and W A P seven loco are. तो हमारा W A G nine and W A P seven loco में टोटल कितना ऑयल पॉइंट रहता है, ठीक है। ये ऑयल पॉइंट क्या होता है, हमारा चेकिंग के दौरान हम लोग को चेक करना होता है। तो ये 13 ऑयल पॉइंट है। आप लोगों के ये डिटेल से एक कितना कौन सा LOCO में कितना ऑयल पॉइंट है ये डिटेल्स में वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बोलना, ठीक है। हम लोग इसके ऊपर एक वीडियो बना देंगे, ठीक है। 34 हो गया। 35, to apply parking brake in 3phase dead loco press dash side plunger of solenoid valve. तो हमारा पार्किंग ब्रेक 3phase LOCO में अप्लाई होगा सोलिनॉइड वाल्व का कौन सा साइड प्लांजर को दबाने से, तो ये लेफ्ट साइड में, ठीक है, लेफ्ट साइड में दबाएंगे तो पार्किंग ब्रेक हमारा अप्लाई होगा एंड सोलिनॉइड वाल्व का राइट साइड को दबाएंगे तो हमारा रिलीज होगा। तो कैसे याद रखेंगे, राइट साइड आर है तो आर से रिलीज होगा, R R release and left से लगेगा अप्लाई, ठीक है। ये सोलिनॉइड वाल्व ये, ये भी हमारा कहाँ पर रहेगा, न्यूमेटिक पैनल में रहेगा। 36, in 3 phase loco is having dash number of 3 phase auxiliary motor. तो हमारा 3 फेज LOCO में कितना ऑक्सिलरी मोटर है, 3 फेज वाला 12, ठीक है, सी आंसर राइट होगा। 37, in 3 phase loco UBA meter needle deviates when BL key is in dash mode of BL key. बोल रहा है 3 फेज LOCO में यूबीए मीटर डिविएट होगा बीएल की को हम लोग किस किस मोड में रखने से, तो हम लोग बीएल की को ड्राइविंग मोड राइट साइड में और लेफ्ट साइड में कूलिंग मोड में दोनों में रखेंगे तो ये यूबीए मीटर हमारा डिविएट होगा, ठीक है। ये बैटरी वोल्टेज वाला जो यूबीए वोल्ट मीटर वो डिविएट होगा, हमारा बैटरी वोल्टेज दिखाएगा। Next 38, if speed of the train is increase more than dash then loco MPS emergency brake will be applied, ठीक है, इन 3 फेज LOCO. तो बोल रहा है कितने परसेंट हमारा अबव होने से वो इमरजेंसी ब्रेक लग जाएगा, तो वो 10% है। और बोल रहा है in 3 phase loco constant speed control will be deactivate automatically if BP pressure drop more than dash K G per semi square. तो ये कांस्टेंट स्पीड कंट्रोल हम लोग जाना था क्या, 5 के एम पी एच का अबव स्पीड रहेगा तो हम लोग एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये डीएक्टिवेट कब होगा, एक तो हो गया बी पी सी एस को दबाने से एक्टिवेट हुआ और दोबारा प्रेस कर दिया तो डीएक्टिवेट हो गया, और हमारा बीपी प्रेशर 0.25 हम लोग ड्रॉप कर देंगे तो वो भी डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है, 0.25 K G per semi square. Next question 40, in 3 phase loco to isolate track number 2, मतलब traction converter 2, keep dash switch in dash position. तो ट्रैक्शन कन्वर्टर नंबर 2 मतलब आइसोलेट करना होगा उसको, तो 154 को 2 में रखेंगे, ठीक है। इसका 4 पोजीशन रहता है 154 स्विच का, देखिए ये 154 का 1 पोजीशन में रहेगा, 2 पोजीशन में रहेगा, 1 एंड 2 और एक है नॉर्मल। 154 स्विच ये रोटेटिंग स्विच है, ये नॉर्मल में रहेगा तो हमारा traction converter 1 and traction converter 2 दोनों हमारा नॉर्मल है, वर्किंग है। इसको 1 में रख देंगे 154 को तो हमारा ट्रैक्शन कन्वर्टर 1 आइसोलेट होगा, 2 में रखेंगे तो 2 आइसोलेट होगा, 1 एंड 2 एक ऑप जो पोजीशन है उसमें रखेंगे तो दोनों आइसोलेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 41, in 3 phase loco S S ten belongs to dash sub system. तो एस एस टेन हो गया हमारा ब्रेक सिस्टम।
Next 42, in 3phase loco location of TM blower 1, तो ये एक आप लोग का कंफ्यूज करता है। हम लोग देखे हैं जो लोकेशन ऑफ पार्ट्स 3phase में हर एक जो चीज़ है मशीन रूम नंबर 1 में वो 1 से ही होता है, ठीक है। बट ये ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर 1 2 में रहेगा मशीन रूम वाला और 2 मशीन रूम नंबर 1 में रहेगा। तो यहाँ पे बोल रहा है ट्रैक्शन ब्लोअर 1 कहाँ पे रहेगा, मशीन रूम नंबर 2 में। यहाँ पे बोलता है ट्रैक्शन ब्लोअर नंबर 2 कहाँ पे रहेगा, तो ये रहेगा मशीन रूम नंबर 1 में, ये उल्टा रहेगा, ठीक है। ओनली ए ट्रैम ब्लोअर के टाइम होगा। Next 43, in dash gradient area and terminal goods yard constant speed control of 3phase loco should not be used. तो जब हमारा क्या होगा, अंडुलेटिंग ग्रेडियंट एरिया होगा, ठीक है, ऐसा होगा, ठीक है, तब यह होगा क्या, हम लोग इसको यूज नहीं कर सकते। Next 44, in 3phase loco acknowledge the fault message by pressing dash button. हम लोग एक्नॉलेज कैसे करते हैं फॉल्ट मैसेज को, बी पी एफ ए को दबाने से ये फॉल्ट मैसेज हमारा एक्नॉलेज होता है। Next 45, while working 3phase loco as banker close dash cock in pneumatic panel. हम लोग जानते हैं बीपी चार्जिंग कॉक 70 पहले ही बोला बैंकर में ऑफ रहेगा, तो ये क्लोज कर देना होगा। Next 46, in 3phase loco to reset the fire detecti-, detection unit FDO press the dash button. तो press reset button on FDO, FDO में एक रीसेट बटन रहता है, उसको प्रेस करने से एफडीओ रीसेट हो जाता है। Next 47, in 3phase loco dash auxiliary motor work only in cooling mode. तो कूलिंग मोड में कौन-कौन ऑक्सिलरी मोटर काम करेगा, ओनली हमारा सिंगल फेज मोटर एंड एमसीपीए। तो सिंगल फेज मोटर कौन सा कौन सा है बोलिए, कौन सा कौन सा है, machine room blower number 1, machine room blower number 2, दोनों हो गया। मशीन रूम नंबर ब्लोअर का जो स्कैवेंजिंग ब्लोअर है 2, ओ एंड एमसीबीए, ये बेबी कंप्रेसर, ये 5 हमारा क्या होगा, कूलिंग मोड में काम आएगा। Next 48, in 3phase loco if catenary voltage out of limit appear on screen change dash fuse after lowering panto and try. तो बोल रहा 3phase loco में ये हमारा स्क्रीन में मैसेज आया catenary voltage out of limit, तो बोल रहा है कौन सा फ्यूज को हम लोग चेंज करना होगा आफ्टर हमारा पेंटो लोअर करने के बाद। तो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का जो फ्यूज रहेगा उसको चेंज करना पड़ेगा, ये catenary voltage out of limit हमारा मैसेज आएगा तो। Next 49, in 3phase loco S S zero nine belongs to dash sub system. तो एस एस जीरो नाइन हो गया battery system, S S zero ten था brake system, S S zero nine होगा तो battery system.
Next fifty, in 3phase loco not brake loco rear cab mode switch position is, हमेशा रियर कैब में क्या रहता है, रियर में ट्रेल में रहता है, ठीक है। In 3phase loco not brake system loco रहेगा तो उसका रियर कैब में मोड स्विच का पोजीशन क्या रहेगा, ट्रेल। लीडिंग LOCO में क्या रहेगा, लीडिंग, ठीक है, लीड। तो ये हो गया आज का 50 क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और 50 क्वेश्चन करेंगे। तो आज का ये 50 क्वेश्चन आप लोग रेडी कर लेंगे और नेक्स्ट जो जो वीडियो आएगा उसमें 50 50 क्वेश्चन रहेगा। तो पूरा ये जो सीरीज़ का क्वेश्चन आंसर आप लोग देख लेंगे और आप लोग प्रिपेयर कर जाएंगे तो आप लोग का एग्जाम में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप इजीली वो जो शॉर्ट बीट बैंक वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर आता है टेक्निकल का, वो पूरा आप लोग का कॉमन आ जाएगा। तो आप लोग इजीली एक अच्छा मार्क्स ले आ सकते हो टेक्निकल एग्जीक्यूटिव एग्जाम में। तो ऑब्जेक्टिव में तो आ गया, और आप लोग ऑब्जेक्टिव के साथ साथ वो जो लॉन्ग क्वेश्चन रहता है उसका भी वीडियो चाहिए तो बोलना, और लॉन्ग क्वेश्चन आप लोग पढ़ाई कीजिए, अच्छे से रेडी कीजिए। तो आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आप लोग का जो फ्रेंड है ना, वो फ्रेंड के साथ भी ये वीडियो शेयर कीजिए, उसको भी ज़रूरत होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।